Welcome to disabilities and associated subjects. मेरा नाम है सुरभि गुप्ता और आज हम Lev Vygotsky के द्वारा दी गई सोशल कल्चरल थ्योरी, जो कि एक कॉग्निटिव डेवलपमेंट थ्योरी है, उसके बारे में जानेंगे। अगर आपने पहली बार हमारे चैनल पे विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। ये हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स हैं जहाँ पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं for more updates. Lev Vygotsky जो कि एक सोवियत साइकोलॉजिस्ट हैं, जिनका जन्म 1896 में हुआ था और बहुत ही कम उम्र यानी कि 38 इयर्स की एज में ही इनका देहांत हो गया। इन्होंने एक थ्योरी का प्रतिपादन किया जिसको हम सोशियो या सोशल कल्चरल थ्योरी के नाम से जानते हैं। इनकी थ्योरी को जिन्होंने क्रिटिसाइज़ किया उसका ये जवाब नहीं दे पाए क्योंकि उससे पहले ही इनकी मृत्यु हो गई। 1934 में इनका देहांत हो गया। इनका मानना था कि एक बच्चे के अधिगम में, उसकी लर्निंग में सोशल इंटरेक्शन का बहुत ज़्यादा महत्व है। अगर सोशल इंटरेक्शन है तो जो उसकी लर्निंग है वो एक कंटिन्यू प्रोसेस में बनी रहेगी। अगर ये नहीं है तो ये वहीं पे रुक जाएगी या फिर जिस स्पीड से उसको होना चाहिए वो वहाँ पे नहीं होगा। इन्होंने सामाजिक कारक, संस्कृति और भाषा पर बहुत बल दिया है एक बच्चे के डेवलपमेंट में। इनका मानना था कि कल्चर एक बच्चे के कॉग्निटिव डेवलपमेंट को बहुत ज़्यादा अफेक्ट करता है, उसको बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है। इनका कहना था कि एक बच्चा या एक बच्चे का जो डेवलपमेंट होता है वो तब होता है जब वो औपचारिक रूप से या अनौपचारिक रूप से एडल्ट जो होते हैं उनसे इंटरेक्ट करता है, उनसे बातचीत करता है, तब उसका जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट है वो होता है। इनके बारे में जो इनकी थ्योरी में एक बहुत इंपॉर्टेंट बात कही जाती है वो इन्होंने ये कहा कि जो स्टार्टिंग का जो टाइम पीरियड होता है, जो स्टार्टिंग के जो पीरियड होते हैं, ईयर्स होते हैं एक बच्चे के, वो बहुत क्रिटिकल डेवलपमेंट की स्टेज होती है। उस समय लैंग्वेज और जो विचार है, जो भाषा और जो विचार है, वो एक दूसरे से स्वतंत्र होते हैं। तो इन्होंने कहा कि सबसे पहले एक बच्चे के अंदर भाषा आती है, उसके बाद थॉट्स आते हैं, यानी कि विचार आते हैं। यही जब हम पियाजे की बात करते हैं तो उन्होंने कहा कि नहीं, सबसे पहले बच्चे के अंदर विचार आते हैं, उसके बाद भाषा का डेवलपमेंट होता है। क्योंकि ये कॉग्निटिव डेवलपमेंट के बारे में बात करते हैं तो इन्होंने कहा कि यदि एक बच्चा किसी टास्क को करता है जो कि बहुत चैलेंजिंग है, तो वो उसको अगर बार बार करने की कोशिश करता है तो वो भी है कि उसकी जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट है वो उससे ज़्यादा होगी। यानी कि यानी कि कोई भी टास्क जो बच्चे को चैलेंज करता है बार बार, बच्चा उसको बार बार करने की कोशिश करता है, तो जो उसका कॉग्निटिव डेवलपमेंट है वो बढ़ेगा, वो पहले से ज़्यादा मैच्योर होगा उस चीज़ में। जो चार मेन एरियाज है जिसके बारे में वाइगोत्स्की बात करते हैं वो है पहला सामाजिक कारक एवं संस्कृति, सामाजिक अंतःक्रिया, भाषा एवं विचार, जेपीडी, स्केफोल्डिंग और एमकेओ। हम एक एक करके इन सभी को समझेंगे।
सामाजिक कारक एवं संस्कृति के बारे में जब हम बात करते हैं तो वाइगोत्स्की का मानना है कि जो बालक है उसके विकास पर सामाजिक कारकों यानी कि सोशल फैक्टर्स का प्रभाव पड़ता है। यानी कि जब बच्चा इंटरेक्ट करता है तो वो जो भी चीज़ें उसके आसपास या उस समय इंटरेक्शन करते वक्त होती हैं उसका उसके डेवलपमेंट पर प्रभाव पड़ता है। इसलिए वाइगोत्स्की को सामाजिक रचनावादी तथा इसके इनके जो सिद्धांत हैं उनको सामाजिक रचनावाद के नाम से हम लोग जानते हैं या फिर कहें कि कहा जाता है। क्योंकि हम पढ़ रहे हैं सोशल कल्चरल, तो इसका मतलब है कि जो वाइगोत्स्की हैं उन्होंने सामाजिक कारकों के अलावा संस्कृति पर भी जोर दिया है एक बच्चे के विकास में। इसीलिए इनके जो सिद्धांत हैं उसको हम सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत के नाम से जानते हैं, सोशियो या सोशल कल्चरल थ्योरी। उसके बाद बात करते हैं सामाजिक अंतःक्रिया की। वाइगोत्स्की का मानना था जो बालक होते हैं, जो बच्चे होते हैं, वो सामाजिक अंतःक्रिया के माध्यम से ही लैंग्वेज को और चीज़ों को सीखते हैं। अंतःक्रिया की बात करें यानी कि इंटरपर्सनल, दो चीज़ें होती हैं, एक इंट्रा और एक इंटर। इंट्रा में जब हम स्वयं से चीज़ों को सीखते हैं या खुद के द्वारा चीज़ों को जानते हैं, इंटरपर्सनल में जब हम खुद से नहीं बल्कि सामने वाले से, जो हमारे आसपास लोग हैं उनसे इंटरेक्शन के द्वारा चीज़ों को जानते और पहचानते हैं। सामाजिक अंतःक्रिया का मतलब है कि जो बालक का विकास है, जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट है, वो इंटरपर्सनल सोशल सिचुएशन में संपन्न होता है। जब बच्चा लोगों से इंटरेक्ट करता है तब वो सीखता है। जब वो उनसे बातचीत करता है, चाहे वो फॉर्मल हो या इनफॉर्मल हो, यानी कि औपचारिक या अनौपचारिक रूप में हो, तब वो जब वो इंटरेक्ट करता है, सामने वाले से बातचीत करता है, तब उसका डेवलपमेंट, जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट है, वो होता है। इसके बाद जब हम भाषा और विचार की बात करते हैं तो यहाँ वाइगोत्स्की तीन चीज़ें बताते हैं। एक तो सोशल स्पीच, प्राइवेट स्पीच और silent inner speech. Social speech जो होती है, जब बच्चा जन्म से दो वर्ष का होता है, उस उस एज में बच्चा अपने हाव भाव के द्वारा या फिर छोटे छोटे शब्दों का इस्तेमाल करके, वन वर्ड टू वर्ड इस्तेमाल करके अपने जो भाव हैं, अपनी जो बात है, उसको कहता और करता है। वहीं जब हम प्राइवेट स्पीच की बात करते हैं, जो तीन से छः वर्ष की आयु में एक बच्चे के अंदर आती है, वो क्या होता है, इस एज क्राइटेरिया में जो बच्चा होता है वो भाषा का यानी कि लैंग्वेज का इस्तेमाल सिर्फ सामाजिक संचार के लिए नहीं करता, बल्कि जो उसका बिहेवियर है उसको बताने के लिए भी करता है। एग्जाम्पल के रूप में आपने देखा होगा जो बच्चे इस उम्र के होते हैं वो खेल रहे होते हैं तो वो अपने आप से बात बोल बोल के बात कर रहे होते हैं कि अच्छा इसको मैं ऐसे कर देता हूँ, नहीं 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 तो ये तो रोने लगेगा, या कुछ इस तरीके की चीज़ें करते हैं, यानी कि लैंग्वेज सुनाई देती है, वो बोल बोल के बात कर रहे होते हैं लेकिन खुद से ही बात करते हैं, प्राइवेट स्पीच खुद से ही कर रहे होते हैं। इस अवस्था को पियाजे ने आत्म केंद्रित कहा है, जिसको वाइगोत्स्की प्राइवेट स्पीच कहते हैं। हिंदी में हम इसको आंतरिक संभाषण या निजी संभाषण भी कहते हैं।
साइलेंट इनर स्पीच की जब बात करते हैं, जो कि सात वर्ष से शुरू होती है, इसमें भी बच्चा खुद से ही बात करता है, लेकिन आवाज़ नहीं आती, यानी कि चुपचाप अपने आप से बात कर रहा होता है मन ही मन में। इसमें बालक भाषा की अभिव्यक्ति बाहरी रूप से नहीं करता, बल्कि चुपचाप अपने आप से बात करता रहता है। जो तीन से छः वर्ष की उम्र में शुरू होता है आंतरिक संभाषण, प्राइवेट स्पीच, वो इस उम्र तक आते आते चिंतन में, संभाषण चिंतन में बदल जाता है, आंतरिक संभाषण चिंतन में बदल जाता है, जिसको हम साइलेंट इनर स्पीच कहते हैं। जैसा कि मैंने पहले बताया, वाइगोट्स्की ने ये कहा था जो स्टार्टिंग की जो टाइम, जो स्टार्टिंग के जो ईयर्स होते हैं एक बच्चे के डेवलपमेंट के, उस समय भाषा और विकास, सॉरी भाषा और विचार जो है वो इंडिपेंडेंट होते हैं, लेकिन जो बाद में जब टाइम आगे बढ़ता है तो वो एक दूसरे पर निर्भर हो जाते हैं। जब विचार आता है तब वो भाषा बोलते हैं, भाषा आती है तब वो विचार आते हैं। मतलब है कि जो भाषा और विचार हैं वो एक दूसरे पर निर्भर हो जाते हैं। हम जब अपने आप से बात करते हैं खुद से, जब हम साइलेंट स्पीच का यूज़ करते हैं तो हम लैंग्वेज में ही तो बात कर रहे होते हैं अपने मन से। जो हमें लैंग्वेज आती है, जिसको इंग्लिश आती है उसको इंग्लिश में, जिसको हिंदी आती है वो हिंदी में बात कर रहा होता है खुद से। लेकिन वो बात हो किस बेसिस पे रही होती है? थॉट्स के बेसिस पे, थिंकिंग के बेसिस पे विचार होते हैं वो। और अगर विचार ही नहीं है तो हम बात कैसे करेंगे? तो विचार भाषा का इस्तेमाल करते हैं, तो यानी कि ये दोनों एक दूसरे पे निर्भर होते हैं। इसके बाद हम जानते हैं M K O, more knowledgeable other, यानी कि एक ऐसा व्यक्ति जो एक बालक से ज़्यादा जानता है, वो उसकी हेल्प करता है किसी भी स्किल को या किसी भी चीज़ को समझने में, तो इसको हम बोलते हैं मोर नॉलेजेबल अदर। यानी कि एक ऐसा व्यक्ति जिसको ज़्यादा नॉलेज है एक बालक से, जो उसकी हेल्प करता है उसके स्किल को बढ़ाने के लिए, उसको शार्प करने के लिए, या फिर उसकी जो लर्निंग है उसको डेवलप करने के लिए, उसको बढ़ाने के लिए उसकी हेल्प करता है, तो उसको हम बोलते हैं मोर नॉलेजेबल अदर, यानी कि उसको उस बच्चे से ज़्यादा ज्ञान है और वो उसकी हेल्प कर रहा है। और जो ये प्रोसेस है हेल्प करने की, उसको हम बोलते हैं स्कैफोल्डिंग, जिसको हिंदी में हम मचान कहते हैं। एक बार फिर से समझ लेते हैं। एक व्यक्ति जिसको नॉलेज ज़्यादा है एक बालक से, वो उसकी हेल्प करता है उसकी स्किल को डेवलप करने के लिए, उसकी लर्निंग में उसकी सहायता करने के लिए, तो इसको हम बोलेंगे मोर नॉलेजेबल अदर, यानी कि उसको ज़्यादा ज्ञान है उस बच्चे से और वो उसकी हेल्प कर रहा है। ये जो प्रोसेस हो रही है हेल्प करने वाली, इसको हम कहते हैं स्कैफोल्डिंग। और उसके बाद हम बात करते हैं जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट, जिसको हम जेपीडी कहते हैं। फिर जो डिफरेंस है, एक बच्चा जिसको चीज़ नहीं आती थी, उस वो जो स्टेज है, और जब उसको सिखाने के बाद उसके बाद जो रिजल्ट आता है, उन दोनों के बीच में जो डिफरेंस होता है उसको हम बोलते हैं जोन प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट।
अगर हिंदी में समझें तो बच्चे के द्वारा स्वतंत्र रूप से किए जा सकने वाले कार्य तथा सहायता के साथ करने वाले कार्य के बीच जो अंतर होता है उसको हम जेड पी डी कहते हैं। इस थ्योरी को समअप करते हैं कुछ वर्ड्स में। वाइगोत्स्की जिन्होंने सोशल कॉग्निटिव थ्योरी दी या कहें कि सोशियो cultural theory दी, वो मेन फोकस करते हैं कल्चर पे, सोशल फैक्टर्स पे और लैंग्वेज पे एक बच्चे के डेवलपमेंट में। इन्होंने अपनी पूरी थ्योरी में सोशल इंटरेक्शन को सबसे ज़्यादा महत्व दिया। इन्होंने कहा कि जो एडल्ट हैं वो एक बच्चे के डेवलपमेंट में सबसे ज़्यादा सहायक हैं, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। वाइगोत्स्की तीन मेन चीज़ों के बारे में बात करते हैं, स्कैफोल्डिंग, एम के ओ जिसको हम मोर नॉलेजेबल अदर्स बोलते हैं, और Z P D zone of proximal development. Scaffolding क्या है? ये एक प्रोसेस है जिसमें बच्चा अपने से ज़्यादा जो नॉलेजेबल है, अपने से ज़्यादा जो स्किल्ड पर्सन है, उसकी हेल्प से चीज़ों को जेड पी डी जिसको हम कह रहे हैं, उसमें क्या है कि जो डिफरेंस है, एक बच्चा जब किसी चीज़ को नहीं जानता था और हेल्प लेने के बाद जब वो चीज़ को जान गया, उनके बीच का जो डिफरेंस है या फिर जो ये जोन है जिसमें ये वो सारी प्रोसेस हो रही है, उसको हम जेड पी डी कहते हैं। इसी के साथ इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। Thanks for listening. If you like the video please share.